पुस्तक का नाम प्रत्यक्ष से भी अति समर्थ परोक्ष। लेखक पंडित श्री राम शर्मा आचार्य। ऑडियो थर्टीन। अंग्रेज़ी का यूनिवर्स शब्द सारे विश्व की एकता का प्रतीक है। सृष्टि का कोई भी स्थान पदार्थ रहित नहीं है। आकाश में भी गैसें हैं, जहाँ बिल्कुल हवा नहीं है, वहाँ विकिरण या प्रकाश के कण और ऊर्जा विद्यमान है। प्रकाश भी एक विद्युत चुंबकीय तत्व है। वैज्ञानिकों ने अनुमान लगाया है कि वह एक वर्ग मील क्षेत्र पर प्रति मिनट आदि छटांग मात्रा में सूर्य से गिरता रहता है। अर्थात एक वर्ग मील स्थान में जो भी प्राकृतिक हलचल हो रही है, उसका मूल कारण यह आदि छटांग विद्युत चुंबकीय तत्व ही होता है। जिस प्रकार कोई स्थान पदार्थ रहित नहीं है और प्रतिकण की उपस्थिति भी सिद्ध हो गई, जो कि स्थूल कण की चेतना से विपरीत गुण वाला होता है तो यह एक मानने वाली बात हुई कि सारी सृष्टि में व्यापक प्रति ब्रह्मांड तत्व वही ईश्वर होना चाहिए, जिसे कण कण में विद्यमान कर्माध्यक्ष, विचार, ज्ञान, मनन आदि गुणों वाला तथा गुणों से भी अतीत कहा गया है। प्रतिपदार्थ की तरह छाया पुरुष के रूप में एक व्यक्ति का प्रतिद्वंदी पक्ष भी सोचा जा रहा है। यह अदृश्य रहकर सीधे जाने पर सहयोगी भूमिका निभाता है। तंत्र साधना में उसका विस्तृत विवरण मिलता है। यह छाया पुरुष क्या है? जीवित मनुष्य का एक सशक्त प्रतिबिंब जिसे साधन प्रयोगों द्वारा अपने वशवर्ती बनाया जाता है और वह किसी भिन्न सत्ता वाले अदृश्य व्यक्ति की तरह आज्ञा अनुसार काम करता है। इसकी क्षमता साधनकर्ता की अपेक्षा कहीं अधिक होती है। छाया पुरुष का अस्तित्व भले ही संदिग्ध हो, पर छाया विश्व और छाया पदार्थ की सिद्धि अब वैज्ञानिक जगत में मान्यता प्राप्त कर चुकी है और उसे पकड़ने, वशवर्ती करने के लिए प्रबल चेष्टा हो रही है। पदार्थ के प्रतिपक्षी प्रतिपदार्थ की कल्पना तो सन 1928 में ही सापेक्षवादी क्वांटम सिद्धांत के अंतर्गत ही कर ली गई थी, पर तब उस संबंध में वैसे प्रत्यक्ष प्रयोग संभव न थे, जैसे कि आज हो गए हैं। जिस प्रकार क्रिया की प्रतिक्रिया और ध्वनि की प्रतिध्वनि होती है, उसी प्रकार पदार्थ के साथ साथ प्रतिपदार्थ भी काम करता है।
यह बात पहली बार सैद्धांतिक स्तर पर बीसवें दशक में प्रतिपादित की गई थी। कैलिफ़ोर्निया विश्वविद्यालय में सन 1970 में सबसे पहले प्रतिकण के अस्तित्व को कल्पना क्षेत्र से आगे बढ़ाकर प्रमाणित स्तर पर खड़ा किया गया था। न्यूक्लियर इंटरएक्शन के दौरान प्रतिकण का फ़ोटो खींचा गया था। इसके लिए एक सेकंड के पंद्रह अरबवें भाग में फ़ोटो खींच सकने वाला यंत्र विशेष रूप से बनाया गया था और उस प्रमाणित प्रतिकण का नाम सेंटी ओमेगा माइंस दिया गया। तब से अब तक इन पंद्रह वर्षों में और भी कई प्रतिकण खोजे जा चुके हैं। एक के भीतर अनेक सृष्टियों की कल्पना वैसी ही है जैसी जल के भीतर एक और जल। यों सामान्य बुद्धि से परीक्षण करना चाहें या हाथ से अलग करना चाहें तो सामान्य जल से इस भारी जल को अलग नहीं किया जा सकता। अप्रत्यक्ष के अस्तित्व को स्वीकार न करने का कारण यही है कि हम उतने ही बुद्धि को पूर्ण मान बैठे हैं, किंतु वैज्ञानिक जब प्रयोगों द्वारा उसका प्रभाव स्पष्ट दिखा देते हैं तो हमें उस बात को मानने को विवश होना पड़ता है। जल के भीतर जल की बात ऐसी ही है। लगती तो यह एक आश्चर्य भरी बात है, किंतु परमाणु वैज्ञानिक भारी जल की सन 1931 में खोज करने व परमाणु विखंडन तकनीक में इसके प्रयोग पर जब क्रियाशील हुए तो यह सच लगने लगा। सबसे हल्के तत्व हाइड्रोजन के नाभिक में जब एक न्यूट्रॉन का समावेश और हो जाता है तो यही साधारण जल H2O भारी जल H3O बन जाता है। व इसकी विशेषताएँ अनेकों गुना हो जाती हैं। लगभग पैंसठ से सत्तर सौ किलोग्राम साधारण जल में से सार तत्व जो आणविक ऊर्जा के प्राथमिक ईंधन का कार्य करता है, मात्र एक किलोग्राम भारी जल प्राप्त होता है। इस प्रकार यह जल से निकला सार तत्व हुआ। सृष्टि से प्रतिसृष्टि एक शक्तिशाली परोक्ष जगत के अस्तित्व को इस उदाहरण के परिप्रेक्ष्य में अच्छी तरह समझा जा सकता है। आइंस्टीन ने फोटोन कणों के अस्तित्व के आधार पर एक कण भौतिकी की नई दिशा का प्रतिपादन किया।
वहाँ मैक्स प्लैंक ने क्वांटमवाद की महत्ता बताई। इस प्रकार एक अनिश्चयवादी भौतिकी ने जन्म लिया, जिसे सर एडिंगटन और श्रोडिंजर ने और भी पोषण दिया। सर जेम्स जीन्स ने द मिस्टीरियस यूनिवर्स एवं द यूनिवर्स अराउंड अस जैसी पुस्तकों में साम्यवादी विचारधारा प्रस्तुत करते हुए यह बताया कि सापेक्ष प्रकृति के सभी बल मूल रूप से एक ही चरम चेतन शक्ति के असंख्य नाम हैं। वेदांत दर्शन की मान्यता है कि जीवित एवं निर्जीव, चेतन एवं जड़ दोनों के एक तत्व का सूत्र उस परमात्मा तत्व में निहित है, जो कण तरंगों का रूप धारण कर असंख्यों रूपों में प्रकट होता है। उसी को तस्य भाषा सर्वमिदं विभाति, उसी के प्रकाश से सब कुछ प्रकाशित होता है, कहकर अभिव्यक्ति आप्त वचनों में की गई है। परमाणुवाद के माध्यम से लघुत्तम की माप उस सदी की तहलका मचा देने वाली सबसे बड़ी पहली खोज कही जा सकती है। लेकिन परमाणु से लघुत्तम कणों एवं उनके प्रतिद्वंदी प्रतिकणों की खोज उससे भी बड़ी खोज है, क्योंकि इसने विज्ञान और आध्यात्म के मूलभूत सिद्धांतों को परस्पर एक साथ गुथने की स्थिति में ला दिया है। किसी इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से देखने पर ओले परमाणु के भीतर एक सेंटीमीटर के भी दस करोड़वें भाग तक के सूक्ष्मतम हिस्से की एक झलक झांकी देखने को मिलती है। आश्चर्य यह है कि यहाँ भी एक परिपूर्ण सृष्टि है, जो कि सुव्यवस्थित केंद्र में स्थित नाभिक को भी मापना हो तो और भी सूक्ष्मतम पैरामीटर खोजने पड़ते हैं। परमाणुओं के अनेकों कण हैं, इन्हें सब एटॉमिक पार्टिकल्स कहते हैं। न्यूट्रॉन, प्रोटॉन, पोजिट्रॉन जैसे लगभग तीस तथा अन्य 200 से भी अधिक उपपरमाणु कणों का अस्तित्व माना गया है। इन उपकणों से ही सभी द्रव्यों की संरचना होती है। पदार्थ का हल्का भारी होना इन्हीं पर निर्भर करता है। प्रकाश की गति से कम चलने वाले इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन आदि को टार्डियान नाम दिया गया है। तो प्रकाश की गति के समकक्ष दौड़ लगाने वाले कणों को लक्सान कहते हैं। इस वर्ग में न्यूट्रिनो, फोटॉन्स तथा ग्रेविटोन इत्यादि आते हैं। प्रकाश की गति से बहुत अधिक तेज चलने वाले नाम मात्र के द्रव्यमान वाले कणों की भी अब परिकल्पना की गई है एवं इन्हें टैकियान्स नाम दिया गया है।
यह विराट ब्रह्मांड की संरचना करने वाला आदि तत्व माना गया है एवं व्यष्टि समष्टि के मध्य तारतम्य बैठाने में विज्ञान और आध्यात्म के सूत्रों को तर्क सम्मत विधि से प्रस्तुत करने में समर्थ कणों का समुच्चय कहा गया है। अब वैज्ञानिकों की गत कुछ दशकों की खोज की ओर चलें, जिसकी चर्चा प्रतिपदार्थ प्रतिद्रव्य के रूप में पूर्व में की गई। प्रत्येक परमाणु में जितने कण सब एटॉमिक पार्टिकल्स विद्यमान हैं, उतने ही उनके भी प्रतिरोधी प्रतिकण भी हैं। इलेक्ट्रॉन का प्रतिकण है पॉजिट्रॉन, प्रोटॉन का प्रतिप्रोटॉन, न्यूट्रॉन का प्रतिन्यूट्रॉन व केमेसांस, पायमेसांस का भी प्रति एवं प्रतिपायमेसांस, यहाँ तक कि प्रतिप्रोटॉन भी मौजूद हैं। इन नए प्रतिकणों की खोज से अब एंटी प्रोटॉन्स, एंटी न्यूट्रॉन्स एवं एंटी मेसांस, एंटी केमेसांस के संयुक्त होने से एंटी मेसांस न्यूक्लियस की कल्पना की जा रही है। इस कल्पना को साकार किया है कोलंबिया विश्वविद्यालय के भौतिक शास्त्र के डॉक्टर लियोन लेडरमैन ने। सन 1965 में एंटी न्यूक्लियस की संरचना करके एंटी एटम का स्वरूप प्रदान किया गया। पदार्थ के साथ प्रतिपदार्थ के अस्तित्व को अब वैज्ञानिक जगत में निर्विवाद रूप से स्वीकारा जा रहा है। प्रतिपदार्थ के अस्तित्व में आने से वैज्ञानिकों ने नए सिरे से सोचना आरंभ किया है। अब सोचा जा रहा है कि न केवल पदार्थ वरन प्रत्येक संरचना का एक स्वतंत्र प्रतिरूप स्थूल सृष्टि में विद्यमान होना चाहिए। इस सिद्धांत के अनुसार प्रति जगत, प्रति मानव, प्रति जीव, प्रति वनस्पति भी जगत, मनुष्य, जीव एवं वनस्पति के साथ संलग्न होना चाहिए। प्रोफेसर डिराक के अनुसार सृष्टि में विद्यमान सभी कणों के साथ अदृश्य रूप में उनके प्रतिकण मौजूद हैं।